नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel P for portfolio में। आज हम बात करने वाले हैं बाटा और relaxo के बारे में। काफ़ी दिनों से वीक दिखाई दे रहे हैं, क्यों यहाँ पर इतनी वीकनेस दिखाई दे रही है, क्यों ये स्टॉक नीचे जाते हुए नजर आ रहे हैं, नेक्स्ट सपोर्ट कहाँ पर है और कौन से समय पर हमें यहाँ पर बाइंग शुरू करनी चाहिए, उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए। साथ ही साथ Telegram Channel को भी ज्वाइन कीजिए जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो चलिए बात करते हैं बाटा और relaxo के बारे में। तो आपके स्क्रीन पर ही है वो रीज़न जिसकी वजह से बाटा और relaxo के हमें यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रही है। तो आपको लग रहा होगा कि डीमार्ट के क्वार्टर वन के रिजल्ट्स कैसे इफेक्ट कर सकते हैं बाटा और relaxo को। तो मैं आपको डीमार्ट का एक जिस्ट देना चाहूँगा, डीमार्ट के क्वार्टर वन के रिजल्ट्स कैसे आए हैं उसका एक समरी देना चाहूँगा। तो आपको पता ही होगा डीमार्ट ने पहले भी कहा था कि उसके 50% से ज़्यादा के स्टोर्स बंद हैं और जो स्टोर्स ऑपरेट कर रहे हैं वहाँ पर भी सिर्फ और सिर्फ एसेंशियल गुड्स यानी कि एफएमसीजी प्रोडक्ट्स बेचने की परमिशन उन्हें मिली है। एपरल्स जो हो जाते हैं, फुटवेयर्स हो जाते हैं, जो भी नॉन एसेंशियल गुड है उसे बेचने की परमिशन डीमार्ट को नहीं थी और उसके कारण ही प्रॉफिट में 88% का वाई ओ वाई हमें फॉल देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ मार्जिन भी घट गया है। इसके बारे में डिटेल में बात नहीं करेंगे, लेकिन अगर आप डीमार्ट के क्वार्टर वन के रिजल्ट्स जानना चाहते हैं तो टॉप राइट कॉर्नर पे एक लिंक आ रही होगी, उसे क्लिक कीजिए और आप वो वीडियो देख सकते हैं। लेकिन यही है वो रीज़न जिसकी वजह से बाटा और relaxo में हमें वीकनेस दिखाई दे रही है, गिरावट दिखाई दे रही है, क्योंकि जो क्वार्टर वन था जहां पर सबका सब खेल हुआ था, कोरोना वायरस की वजह से पूरा लॉकडाउन किया था, वो मोस्टली क्वार्टर वन में ही किया गया था। वहां पर नॉन एसेंशियल गुड्स की बिक्री करना उसकी परमिशन ही नहीं थी। तो बाटा के और relaxo के जो रिटेल आउटलेट्स हैं, चाहे वो डीमार्ट में कहीं बिके जाते हो या फिर कौन सी भी कोई रिटेल स्टोर हो, वहां पर नॉन एसेंशियल गुड्स बेचने की परमिशन किसी को भी नहीं थी। तो यहाँ पर सेल हुआ ही नहीं है ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है। और जो सेल हुआ है वो ऑनलाइन बेस्ड हुआ है। लेकिन आपको पता होगा कि जो मेन कस्टमर बेस है वो क्राउडेड एरिया में ही होते हैं, जैसे कि मुंबई है वो बहुत ही क्राउडेड एरिया है, अलग अलग सिटीज़ जो कि बहुत ज़्यादा क्राउडेड है, जहाँ पर मेन पब्लिक बहुत सारी पब्लिक रहती है, वहाँ पर तो रेड जोन था, ऑरेंज जोन था, तो वहाँ पर भी नॉन एसेंशियल गुड्स की डिलीवरी बहुत समय बाद ही शुरू की गई थी। तो इसकी वजह से बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ सकता है इसके क्वार्टर वन के रिजल्ट्स पर, और उसी के कारण हमें बाटा और relaxo में काफ़ी समय से वीकनेस बनती हुई नजर आ रही है। सिर्फ और सिर्फ बाटा और relaxo ही नहीं, अगर आप देखेंगे तो आदित्य बिरला फैशन, साथ ही साथ ट्रेंट जैसी कंपनी जो कि रिटेल में काम करती है, वहां पर भी हमें वीकनेस दिखाई दे रही है। तो अब चलते हैं चार्ट्स पर, वहां पर कैसी सिचुएशन बनी हुई है उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हम लोग बाटा इंडिया के चार्ट्स पर ही आ चुके हैं। फंडामेंटल्स के बारे में हमने कई बार बातें कर ली है, इसलिए चार्ट्स पर ही बातों को शुरू करेंगे। तो आप देख पाएंगे मार्केट क्रैश से पहले स्टॉक 1800 के आसपास ट्रेड कर रहा था, लेकिन उसके बाद आप देख सकते हैं अच्छी खासी हमें गिरावट देखने को मिली है। 1000 के आसपास स्टॉक ने सपोर्ट लिया और वापस रिकवरी अच्छी दिखाई थी। 1500 के आसपास ये ऑलरेडी पहुंच चुका था, लेकिन वहां पर 200 डेज का ई एम ए जो कि रेड लाइन वहां पर रेजिस्टेंस फेस करने के बाद स्टॉक में गिरावट देखने को मिली और स्टॉक उसके बाद अच्छा खासा नीचे हमें आता हुआ नजर आ रहा है।
अगर बात करें मनी फ्लो इंडेक्स के नंबर के बारे में तो मनी फ्लो इंडेक्स का नंबर कैलकुलेट होकर आता है 33.92। ओवर द टाइम यहाँ पर अच्छी खासी वीकनेस दिखाई दे रही है। अगर बात करें इसके आरएसआई के नंबर के बारे में तो आरएसआई का नंबर कैलकुलेट होकर आता है 37.33। आप देख पाएंगे कि यहाँ पर भी अच्छी खासी वीकनेस ऑलरेडी फैक्टर्ड इन हो चुकी है। अगर बात करें इसके एमएसीडी के बारे में तो यहाँ पर भी कोई बुलिश क्रॉसओवर हमें देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर भी काफ़ी समय पहले ही बियरिश क्रॉसओवर देखने को मिल चुका है और ऑलरेडी अच्छी गिरावट हो चुकी है। अगर बात करें बॉलिंजर बैंड के बारे में तो बॉलिंजर बैंड के अपर बैंड के आसपास स्टॉक में रेजिस्टेंस फेस करना पड़ा और उसके बाद गिरावट देखने को मिली है और स्टॉक अपने लोअर बैंड के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। आप देख पाएंगे काफ़ी समय से वो मीडियम से भी ऊपर निकलने की कोशिश में सफल नहीं हो पाता है। लोअर बैंड के नीचे ही आज निकल चुका है, उसके आसपास ही लोअर बैंड है करंट मार्केट प्राइस के आसपास। मीडियन जो है वो है 1310 का लेवल, अपर बैंड जो है वो है 1360 का लेवल। अब बात कर लेते हैं इसके पिवट पॉइंट्स के बारे में तो आप देख पाएंगे पिवट लेवल कैलकुलेट होकर आता है 1348 का लेवल। वहां पर ही रेजिस्टेंस फेस करने के बाद स्टॉक में गिरावट देखने को मिल रही है। नीचे सपोर्ट्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर 1232 का लेवल दिखाई देता है, उससे भी नीचे जाए तो 1159 का लेवल भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अगर बात करें इसके ऑल टाइम चार्ट के बारे में, जहां पर एक कैंडल वन मंथ को रिप्रेजेंट करेगी, जिससे हमें पता चलेगा कैसी मूवमेंट वहां पर बनी हुई है। तो आप देख पाएंगे ऑल टाइम चार्ट पर हम आ चुके हैं, जहां पर हमें पता चलता है स्टॉक ने मल्टी बैगर रिटर्न्स हमें बना कर दिए हैं। उसमें भी 2017 से जो तेज़ी पकड़ी आप देख पाएंगे बहुत अच्छे रिटर्न्स इसने बना कर दिए हैं, लेकिन मार्केट में क्रैश देखने को मिला। ये अपने फिफ्टी मंथ्स के ईएमए के आसपास आ चुका था, वन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास आ गया और वहाँ पर उसने सपोर्ट लिया था। तो आप देख सकते हैं करंटली वो लेवल कैलकुलेट होकर आता है 1098 का लेवल, यानी कि 1100 के आसपास का लेवल। अब बात कर लेते हैं इसमें पोजीशंस के बारे में। अगर आपने यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा ऊपर पोजीशन बना रखी है, आप यहाँ पर डीप लॉस में चल रहे हैं, तो मेरा मानना है चिंता आपको नहीं करनी चाहिए। लॉन्ग टर्म के लिए ये अच्छा स्टॉक है, भले ही शॉर्ट टर्म में पेन में रह सकता है। तो मेरा मानना तो यही रहेगा, लॉस बुक करने की ज़रूरत नहीं है। फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है, इसे लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं और नीचे आने पर क्वांटिटी ऐड भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने इसमें नीचे पोजीशन बना रखी है, आप अभी प्रॉफिट में चल रहे हैं, अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए लिया है तो इसे कंटिन्यू होल्डिंग कीजिए। लेकिन अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए लिया है तो मेरा मानना है, मैंने आपको वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिश भी की थी कि यहाँ पर आपको प्रॉफिट बुकिंग के बारे में सोचना चाहिए था। ऑलरेडी यहाँ पर ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा लेट हो चुका है। अब बात करें इसमें फ्रेश बाइंग के बारे में तो मेरा मानना है कि जो एग्रेसिव इन्वेस्टर हैं, जो एक्टिव इन्वेस्टर है, वो करंट मार्केट प्राइस पे यहाँ पर पोजीशन बना सकते हैं, क्योंकि जो करंट मार्केट प्राइस का लेवल है वो काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल लेवल है, इसका सपोर्ट है। आप देख पाएंगे जो ये लाइन है वो इसके आसपास काफ़ी बार स्टॉक ने सपोर्ट लिया और वापस हमें तेज़ी भी देखने को मिली है। तो ये लेवल काफ़ी अच्छा लेवल है एक्टिव इन्वेस्टर के लिए, एग्रेसिव इन्वेस्टर के लिए। बॉलिंजर बैंड के नीचे ये निकल चुका है, पिवट पॉइंट का सपोर्ट 1232 के आसपास बनकर आता है। तो यहाँ पर एक्टिव इन्वेस्टर, एग्रेसिव इन्वेस्टर थोड़ी सी पोजीशन बना सकते हैं।
लेकिन जो वेट करना चाहते हैं, जो इसमें गिरावट का वेट करना चाहते हैं, जो पेशेंट इन्वेस्टर हैं, जो कंजर्वेटिव इन्वेस्टर हैं, उनके लिए भी एक लेवल मैं बताना चाहूँगा जो कि वन वन फाइव जीरो का लेवल, क्योंकि स्टॉक उसी के आसपास काफ़ी बार कंसोलिडेट कर रहा था और वही उसका सपोर्ट बना हुआ था और दूसरा पिवट पॉइंट का सपोर्ट भी बनकर आता था वन वन फाइव नाइन के आसपास। और हमने ये भी देखा कि जो फिफ्टी मंथ्स का ई एम ए था वो था वन वन जीरो के आसपास, वन वन डबल जीरो के आसपास। तो इसी लेवल के आसपास आप बाइंग के बारे में सोच सकते हैं। तो लेवल्स मैंने आपको बता दिए हैं, लेकिन कौन से लेवल पर आप इसमें पोजीशन बनाना चाहते हैं ये तो आपका डिसीजन ही रहने वाला है। तो अब चलते हैं relaxo के चार्ट्स पर, वहाँ पर कैसी सिचुएशन बनी हुई है उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हम relaxo के चार्ट्स पर आ चुके हैं। यहाँ पर भी कोई फंडामेंटल बात नहीं करने वाले, क्योंकि काफ़ी बार उसकी बातें तो कर ली है, चार्ट्स पर ही बातों को शुरू करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि 800 के आसपास स्टॉक ट्रेड करा था मार्केट क्रैश से पहले, लेकिन उसके बाद भयंकर गिरावट देखने को मिली। 500 के आसपास स्टॉक ने सपोर्ट लिया और बाद में रिकवरी अच्छी दिखाई दी थी। ऑलमोस्ट 800 के आसपास पहुँच चुका था, यानी कि 780 के आसपास हाई बनाने के बाद वापस हमें गिरावट देखने को मिली और स्टॉक वापस एक ही जोन में फिलहाल ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। और अगर बात करें इसके इंडिकेटर्स के बारे में तो आप देख पाएंगे कि मनी फ्लो इंडेक्स का नंबर जो कैलकुलेट होकर आता है 47.25, यहाँ पर फिर से मनी फ्लो इंडेक्स का नंबर हमें नीचे आता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर बात करें इसके आरएसआई के नंबर के बारे में तो आरएसआई का नंबर कैलकुलेट होकर आता है 41.51। अब देख पाएंगे यहाँ पर भी वीकनेस साफ-साफ दिखाई देती है। अगर बात करें इसके एमएसीडी के बारे में तो आप देख पाएंगे एमएसीडी में जो सिचुएशन बनती हुई नजर आ रही है, फिलहाल यहाँ पर बियरिश क्रॉसओवर चल रहा है, हल्का सा बियरिश क्रॉसओवर बन चुका है, लेकिन इतना कोई क्लियर सिग्नल यहाँ पर बनता हुआ नजर नहीं आता है। और अगर बात करें इसके बॉलिंजर बैंड के बारे में तो आप देख पाएंगे बॉलिंजर बैंड के अपर बैंड के आसपास रेजिस्टेंस फेस करने के बाद स्टॉक में हमें गिरावट देखने को मिली और ये अपने लोअर बैंड के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। लोअर बैंड के आसपास ही हमें क्लोजिंग भी देखने को मिली है। लोअर बैंड कैलकुलेट होकर आता है 623 का लेवल और जो क्लोजिंग है वो है 627 के आसपास। और अगर बात करें मीडियन के बारे में तो 639 का लेवल इसका मीडियन है। अगर बात करें अपर बैंड के बारे में तो वो है 655 का लेवल। पिवट लेवल आप देख पाएंगे, पिवट लेवल जो कैलकुलेट होकर आता है वो 681 का लेवल, उसी के आसपास स्टॉक ने रेजिस्टेंस फेस किया और वापस हमें गिरावट भी देखने को मिल रही है। नीचे के सपोर्ट्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर 577 का सपोर्ट बनकर आता है, उससे भी नीचे जाए तो यहाँ पर 521 का लेवल भी दिखाई दे रहा है। अब चलते हैं ऑल टाइम चार्ट पर, वहाँ पर कैसी सिचुएशन बनी हुई है उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो आप देख पाएंगे ऑल टाइम चार्ट पर हम आ चुके हैं, जहां पर हमें पता चलता है स्टॉक ने धमाकेदार रिटर्न्स हमें बना कर दिए हैं। मल्टी बैगर स्टॉक रहा है, मल्टी बैगर रिटर्न्स इसने बना कर दिए हैं। कभी भी ज़्यादा डीप करेक्शन देखने को नहीं मिला है, लेकिन जब भी करेक्शन देखने को मिलता है तो ये 20 मंथ्स के ईएमए के आसपास ही सपोर्ट लेता है और वापस हमें तेज़ी कंटिन्यू रहती हुई नजर भी आती है। जब मार्केट में भयंकर गिरावट आई थी तभी भी ये अपने 20 मंथ्स के ईएमए के आसपास ही सपोर्ट लिया था, जो कि था 500 का लेवल, और फिलहाल 20 मंथ्स का ईएमए कैलकुलेट होकर आता है 548 के आसपास का। तो अब चलिए बात कर लेते हैं इसमें पोजीशंस के बारे में।
अगर आपने यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा ऊपर पोजीशन बना रखी है, आप यहाँ पर लॉस में चल रहे हैं, तो मेरा मानना है यहाँ पर भी आप होल्ड कर सकते हैं। अच्छी कंपनी है, कंपनी के फंडामेंटल्स पे कोई भी डाउट नहीं है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है, लॉन्ग टर्म के लिए इसमें रखा जा सकता है और साथ ही साथ नीचे के प्राइस पर क्वांटिटी ऐड भी की जा सकती है। और अगर आपने इसमें नीचे पोजीशन बना रखी है, आप अभी प्रॉफिट में चल रहे हैं, अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए लिया है तो इसमें आप कंटिन्यू होल्डिंग कर सकते हैं, लेकिन अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए लिया है तो मुझे लगता है काफ़ी ज़्यादा देरी ऑलरेडी हो चुकी है यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग करने के लिए। अब बात कर लेते हैं फ्रेश बाय के बारे में। तो मेरा मानना है कि जो एग्रेसिव इन्वेस्टर हैं, जो एक्टिव इन्वेस्टर हैं, उनके लिए 580 से 620 का लेवल काफ़ी अच्छा लेवल है, क्योंकि हमने देखा 577 के आसपास पिवट पॉइंट्स का सपोर्ट बनकर आता है। साथ ही साथ हमने देखा है कि स्टॉक ने पहले भी उसी लेवल के आसपास कंसोलिडेशन दिखाया था और वहाँ पर सपोर्ट लिया था और वापस हमें अच्छी तेज़ी भी देखने को मिली थी। और 200 डेज का ईएमए इसी लेवल के बीच में बनकर आता है 609 का लेवल, और यही लेवल है काफ़ी अच्छा। और बॉलिंजर बैंड के लोअर बैंड के आसपास ही ऑलरेडी चल रहा है, लोअर बैंड भी 623 के आसपास बनकर आता है। तो जो एक्टिव इन्वेस्टर है वो 580 से 620 में बाइंग के बारे में सोच सकते हैं, क्योंकि ये जोन इसके लिए सपोर्ट की तरह में दिखाई दे सकता है। लेकिन जो वेट करना चाहते हैं, जो पेशेंट इन्वेस्टर हैं, जो कंजर्वेटिव इन्वेस्टर हैं, उनके लिए तो यहाँ पर 500 से 550 का लेवल ही दिखाई देता है, क्योंकि हमने देखा जो पिवट पॉइंट्स का दूसरा सपोर्ट है वो भी 500 से 550 के बीच में बनकर आता है। और जब मार्केट में भयंकर गिरावट थी तभी भी 500 का लेवल ही सपोर्ट के तौर पर दिखाई दिया था। और साथ ही साथ 20 मंथ्स का ये मैं फिलहाल 548 यानी कि 550 के आसपास ही बनकर आता है। तो लेवल्स मैंने आपको बता दिए हैं, लेकिन कौन से लेवल पर लेना है ये तो आपका डिसीजन ही रहेगा। लेकिन अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.